आजकल बहुत सारे स्मार्टफोन्स आपको इंडिया में देखने को मिलते हैं, जिसमें से काफी सारे अच्छे फोन्स भी हैं, लेकिन आपके लिए बेस्ट फोन कौन सा है, चलिए इस वीडियो में यही पता लगाते हैं। तो सबसे पहले तो जब भी आप कोई नया फोन लेने जा रहे हो तो आपको ये डिसाइड कर लेना है कि आपका पहले बजट क्या है और आप कितना खर्च कर सकते हो, उसके बाद आपको आगे बढ़ना है। और जब आपको ये पता चल जाए तो उसके बाद आपको ये डिसाइड करना है कि आपको एग्जैक्टली फोन में फीचर्स क्या चाहिए, यानी कि क्या आपको अपना फोन गेमिंग के लिए चाहिए या फिर कैमराज के लिए चाहिए या सेल्फी के लिए चाहिए या फिर उसके अंदर अच्छी बैटरी होनी चाहिए या फिर उसके अंदर आपको सिर्फ एक स्मूथ परफॉर्मेंस मिले या फिर आपको सबसे बेस्ट स्पेसिफिकेशन चाहिए या फिर आपको सबसे बेसिक फोन चाहिए जिसके अंदर आपका व्हाट्सएप और यूट्यूब ही चल जाए। तो उसके बाद जब ये डिसाइड हो जाए ना तो उसके बाद आपको बढ़ना चाहिए और ये देखना चाहिए कि आपके बजट में उस कैटेगरी के अंदर कौन सा ऐसा फोन है इसमें वो फीचर अच्छे से अवेलेबल है। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आपके फोन का जो बजट है वो 15,000 से कम है और आपको गेमिंग के लिए एक अच्छा फोन चाहिए जिसमें जो PUBG है वो बिल्कुल स्मूथली चले, तो उस केस में Snapdragon 710 काफी अच्छा प्रोसेसर है जो Realme 3 Pro में मिलता है, तो उस केस में Realme 3 Pro एक अच्छा बाय हो सकता है। लेकिन बजट अगर 15,000 से ज्यादा है तो वहीं ये चॉइस बदल के हो जाती है Poco F1। तो इस तरीके से अपने फोन को डिसाइड कीजिए, मतलब कि आप देख सकते हैं कि आपको परफॉर्मेंस चाहिए या फिर अच्छे लुक्स चाहिए या फिर अच्छा कैमरा चाहिए। अगर आपको एक प्रीमियम फोन चाहिए गेमिंग के लिए तो शायद आप OnePlus 7 Pro को भी ले सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले भी देखने को मिलता है। और अगर आप इतना खर्चा नहीं कर सकते और अगर आपको एक अच्छा गुड लुकिंग फोन चाहिए जो थोड़ा फ्यूचरिस्टिक भी लगे तो Redmi K20 Pro भी है यहाँ पे। और अगर आपको पॉपअप कैमरा पसंद नहीं है तो यहाँ पे तो आपका OnePlus 7 भी है। तो इस तरीके से जो चीजें है ना वो काम करती है। और मान लीजिए अगर आपको कैमरा पसंद है तो हो सकता है कि शायद आप लोगों के लिए Google Pixel एक अच्छी चॉइस हो सकता है, क्योंकि उसका जो कैमरा है वो आज की डेट में मोबाइल फोन में सबसे ज्यादा बेस्ट है। नहीं तो दूसरे कई सारे बजट फोन है जिनका कैमराज भी काफी ज्यादा अच्छा है और उनके रियल वर्ल्ड इमेजेस कैसी तो वो देखकर भी आप डिसाइड कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको कोई फोन लेना है तो उसका आप रिव्यू देखिए कि उस पर्टिकुलर फीचर को फोकस करती है। जैसे कि अगर आपको फोन लेना है कैमरा के लिए तो उसके डिफरेंट टाइप के कैमरा रिव्यूज को देखिए और उसके बाद डिसाइड कीजिए कि आपकी फेवरेट चॉइस कौन सी है। और मान लीजिए अगर आपकी लिस्ट में एक से ज्यादा फीचर्स है स्मार्टफोन के लिए तो उनको एक बार प्रायोरिटाइज कर लीजिए। मतलब कि अगर आपको क्या चाहिए, लेटेस्ट प्रोसेसर चाहिए लेकिन उसके साथ साथ आपको एक अच्छा कैमरा भी चाहिए, तो प्रायोरिटाइज कीजिए कि आपको प्रोसेसर सबसे बेस्ट चाहिए या फिर एक अच्छा कैमरा चाहिए, और उसके बाद आप बढ़िए। मान लीजिए आपको एक अच्छा फोन चाहिए जिसकी बैटरी लंबे समय तक चले, तो सिर्फ उस फोन की तरफ मत जाइए जिसके अंदर आपको शायद बड़ी बैटरी देखने को मिले, यानी 4000 5000 mAh की। उसके साथ साथ एक बार आप उसकी फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी पर भी नजर डाल लीजिए। मतलब कि फोन हो सकता है फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है लेकिन फोन के अंदर फास्ट चार्जर है ही नहीं। और कुछ ऐसे फोन्स भी Realme 3 Pro जैसे जो कि VOOC flash charge को सपोर्ट करते हैं, जिसके अंदर जो बैटरी वो बहुत तेजी से चार्ज हो जाती है।
तो ये एक एडवांटेज हो जाता है। और मान लीजिए अगर आपको एक स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस चाहिए तो हो सकता है एंड्रॉइड 1 फोन्स आपके लिए हो। और अगर आप अपने फोन का काफी ज्यादा यूज करते हो और उस पर ढेर सारा मीडिया कंज्यूम करते हैं, मतलब वीडियो फोटोग्राफ्स वगैरह को देखते हैं, तो एक बड़े डिस्प्ले के साथ साथ एक अच्छे डिस्प्ले का रिजोल्यूशन और उसकी टेक्नोलॉजी भी मैटर कर जाती है। जैसे कि अगर उसमें AMOLED display full HD plus resolution में, तो उस पर जो मीडिया कंजम्पशन है ना, उसका जो मजा है वो अलग लेवल पे हो जाता है। तो इस तरीके से आप अपने फोन को डिसाइड कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हो कि आपको अपने फोन में से कुछ भी नहीं चाहिए और आप चाहते हो कि मुझे प्रोसेसर वगैरह किसी से मतलब नहीं और मुझे चाहिए सबसे बेस्ट सेल्फी, तो ये भी काफी सारे लोगों की चॉइस हो सकती है। तो उस केस में आपको देखना चाहिए कि बेस्ट सेल्फी वाला फोन कौन सा है, क्योंकि तब जाके आपकी प्रायोरिटी अलग हो जाती है। और उस केस में जितने भी दूसरे फीचर्स होते हैं ना, उनके बारे में आप इतनी ज्यादा केयर भी नहीं करते। तो देखा जाए तो आज की डेट में हर आदमी के लिए एक अलग फोन बनाया गया है। बस आपकी प्रायोरिटी क्या है, आपको अपने फोन के अंदर एग्जैक्टली चाहिए क्या, वो ज्यादा जरूरी है। क्योंकि जो चीज मेरे लिए बेस्ट है वो शायद चीज आपके लिए बेस्ट ना हो, और ये डिपेंड करती है हर इंसान के टेस्ट के ऊपर। तो जो चीज आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग आपको उस फोन का रिव्यू देखना चाहिए। मतलब कि अगर आपकी फोकस कैमरा है तो शायद आपको परफॉर्मेंस से इतना फर्क नहीं पड़े, लेकिन आपको उस कैमरे पे फोकस करना चाहिए। तो इस तरीके से आपको पता लगाना चाहिए कि आपकी एग्जैक्टली जरूरत क्या और उस हिसाब से जो बेस्ट चीज है वो क्या हो सकती है। तो देखा जाए तो किसी आदमी ने रेकमेंड कर दिया इस फोन को ले लो, तो उसके ऊपर ब्लाइंडली नहीं जाना चाहिए। मतलब कि आपको अपने हिसाब से रिसर्च करनी चाहिए और ये डिसाइड करना चाहिए कि आप लोगों के लिए खुद के लिए बेस्ट चीज क्या है, क्योंकि जो चीज आपके लिए बेस्ट है वो शायद बेस्ट किसी और के लिए ना हो, या फिर जो चीज किसी और के लिए बेस्ट है वो शायद आपके लिए बेस्ट ना हो। तो मुझे लगता है कि आप लोग समझ गए होंगे अभी तक। बाकी आप लोग नया फोन लेने से पहले क्या क्या देखते हो तो ये बात नीचे कमेंट में बताना बिल्कुल भी ना भूलना। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.
Me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's.